कि काम, क्रोध, मदलोब, मोव, सब त्याग दो अच्छी बाते त्याग दो बढ़ त्यागें कैसे? कुछ ना कुछ घठता है, कुछ ना कुछ ऐसी होता रहता है गुसा आही जाता है इस दुनिया को वाकई में प्रकार्श मान करना है, प्रकार्शित करना है ये यूँ झहीं कि आगे भड़ना है इस दुनिया से जितने थी हिंसा है जितने भी बात करào है ये जितने भी बुराईआ है अगर इनको निकालना है, इनको दूर करना है तो दूपरा रास्ता नहीं है रास्ता केवल जब आप विपश्ठा करेंगे एक एक कदम चलेंगे, ये गंदी की सारी अपने आप, अपने आप धीरे धीरे निकलती चली जए. आज इस काहिकर में आए हुए आधनिय पूर्फ जज डॉक्टर नेपाल सिंग जी, मचपर ग्राजमान श्री सूरे प्रकाल जी, अर्चना जी और सामने बैठे हुए मेरे सभी भाईयों, बेहनों, आप सभी को मेरा नमब बुद्धा है, जैभी. जैभी. सबसे पहरे आप सब को बुद्ध पूर्डिमा की 2600 संसेट में बुद्ध पूर्डिमा की आपको और आपके मातन से सभी साथियों को बहुत-बहुत बलाई बहुत-बहुत शुद्ध कामना है साथियों जितना कुछ बोला जा चुका है अगर वो भी हम समझ रहें और अपने जीवन में अमल में ले आएं तो मैं मानता हूँ कि कुछ और बोलने के जर्वत नहीं है अधनी डॉक्र नेपाल सिंग्जी मैं मानता हूँ कि यहां इतने भी लोग बेठे हैं शाह सबसे ज़ादे विद्वान और बुद्ध की सिक्ष्वों के विशे में बहुत अच्छी तरह से बताने में वो सबसे समर्थ रखती हैं और उन्होंने बताया बहुत कुशी हुई बेहन अर्चना जी ने भी बहुत अच्छी तरह से बताया समझाया लेकिन कई बार हम लोग जो है अधीर हो जाते हैं और तफागत का धर्म धीरच खोरा नहीं बताते हैं अगर हम किसी ऐसे कारिकर में आए हैं सो अंत तक सुना चीए नहीं तो हमें चले जाना चाहिए कोई उसमें दिक्कट वारी बात हैं हो आज आज एशिया की सबसे बड़ी वार दिल्ली वार एसोसेशन उसमें आज बुद्ध जैनती मना रहे हैं बुद्ध पूर्ली में का कारिकर मना रहे न है तो यह अपने आपने भूद्ध धर्म की तकत की ताकत है बफशाब प्रव्दे हैं कि और आज इस समय जो माहल चलना है आप उसको देखी रहे हैं साथे हो मैं बीए में पढ़ता आता है तो मेरी घर में मेरे बुज़ुर्ग पढ़ते होंगे मेरे पिताजी पढ़ते होंगे बारस आपके लिखी में किताब ते बुथ और उनका धर्म तो मैं क्योंकि बीए में पढ़ता तो थोड़ा समय मिल गया तो एक बार वो किताब मुझे दिखी मैंने वो किताब पूरी पढ़ी शुरू करी तो पूरी पढ़ी मैं और उसको पढ़ने के बाद ही मैं समझ पाया कि बापर साब ट्रॉप्टरम वेट्र ने हमारे लिए कितन बड़ा काम किया तमाम बफ्ट शाहित दे जो भी जिस तड़ का भी था उसकी सारी कमियों कंजोरियों को सारी भ्रांतियों को खत्म करके हमें ये गरत दिया बुद्ध और उनका धर्म ताकि हम बुद्ध को और उनके धर्म को अच्छी तरह से सही अर्टों में समझ सके हैं आप अगर देखते हैं तो शुरू की जो प्रस्तावना है उसमें हची पताई है कुछ की ऐसा छोड़ा नहीं उस समय तक जो भी बुद्ध और उनका धर्म है क्याँ वस्से तो किताबे हैं इतियास में आप पड़ेंगे तरह-तर के जो विद्वान है इतियास कारें उन्होंने लिखा है लेकिन जब हम उन्हें पढ़ते हैं बाद साहब को और उस बुद को पढ़ते हैं तन्हां के पता लगती है कि हकीक मैं बुल्फ और गधर्म किस तरह की भ्रांतिया फ्यली या फ्यलाई पी इच और। कि अग्र सब्सक्राइब यह में तर्म नहीं पता फिर यह मैँ नहीं करते हैं वरह कि उत्राश छौ पता कि वाकी में ततागत का धर्म क्या है और विपश्चना केद ही एक ऐसे इस्थल है जहां आपकी उमली पकड़के ततागत का जो धर्म है धर्म है उस पर एक एक कदम एक एक कदम चलाया जाता है लोग बहुत कहते हैं हम सब में बहुत सुना है कि काम क्रोध मदलोब मोव सब त्याग दो अच्छी बाते त्याग दो पर त्यागें कैसे हैं कुछ ना कुछ घटना है कुछ ना कुछ ऐसी होता रहता है गुसा आही जाता है ये गुसा खत्म कैसे हो ये ततागत का धम्र है ज अगर आप उस रास्ते पर चलते हैं तो गेवर उसको पढ़ने से और समझने से क्या आप कहेंगे मैंने पढ़ लिया मैंने जान करिये उस गरंद में निकाए मैंने समझ लिया इससे कुछ पढ़ पढ़ना नहीं जब आप विपश्णा करेंगे एक एक कदम चलेंगे ये पर आप अपने आप धीरे-धीरे निकल दीच लिए जिन साथियों ने की हैं मालूम है कि अंदर से गर्दिगी निकलती है तो दिखते भी है कैसे निकल लगी है इसके आप है लोग नहीं करना चीए बिलकूं सही बात है लेकिन लोग छोड़ नहीं पात है हम जब से वकीर ह अगर कोई काहिंत आजा पीस ले किया जाए तो बहुत बाखी चीज बात ना करें पर अपीस ले कर चेम रखो पैसे बाकी बात रहें यह जो चीज है यह जो लॉब है हम इससे कैसे मुट्व हो वो रास्ता तथागर्ण ने बताया है हमारे अंदर से तृष्णा हमारे अंदर से जितने में बुड़ाईया हैं यह सब कैसे निकल जाएं और कैसे हम मन से पूरी तरह से विशुद्व हो जाएं जैसे भी अधर डिप्टर नेपासिंग जी ने बताया ना जो उसमें बताया ने कि एक बुजर्ग महिला तथागत के पास आई उनसे पूछा कि हमें तो धर्म बहुत सीधे शब्दों में सब्जादों बहुत जादा पेकांट विद्वानों की बाते समझ में नहीं आती तो तथागत ने का कि धर्म तो ऐसे हो अगर समझ में नहीं बताया तो अगर आसन शब्दों मैं संध में आये तो अगर आसनदों में संध हमारे विदी तो और अगर ढाइक करन कोश्रा से सै चिट परिजब दपनन एस बुद्ध रोत शासनन तो आपका मन नितांत निर्मत पवित्र हो जाए वो रास्ता ततागत ने केवल बताया नहीं उम्री पकड़ के आपको उस रास्ते पर चलाया आजी तभी ये धर्म इतने समय तक चला आज के संदर में मैं तो यही कह सकता हूँ अगर इस दुनिया को वाकई मैं प्रकाश मान करना है प्रकाशित करना है यह यूँ कहें कि आगे बढ़ना है इस दुनिया से जितने भी हिंसा है जितने भी बात कर्म है या जितने भी बुराईया है अगर इनको निकालना है इनको दूर करना है तो दूसरा रास्ता नहीं है, रास्ता के वल बत्त काहिए, उसी रास्ते पर चलना होगा, अन्यता कुछ नहीं होगा, और साथे ओ, एक बात आप से बहुत सीधे-सीधे कहना चाहता हूं, सभी साथे हैं, उमीद करता हूं आज तैसे नहीं है, और फिर भी, अगर हमारे अंद अगर किसी तरह का लालच है डर है तो हम ततागत को न मानते हैं न ततागत को हम जानते हैं बल्कि हम सिर्फ अपने आपको धोका दे रहे हैं किया अगर उसले में होगा है इसे बैद को कुछ लेना देना है नहीं भाव सापकर थी दुछ लें लेना नहीं बढ़ाते हैं तो हम कहां बावाला साथ को मांते हैं कहां ततागत को मांते हैं अगर यह डर हमारे अंदर है सो यह ऐसी चिढ़े हैं जो हमारे अंदर से जिस दिन निकल जाएंगी उस दिन बाकी में हमारा रास्ता फ़िर्श Bennett होने लगएगा और ततागत की सिक्षाओं को जैसे जैसे हम अपने जीवन में अपना लगेंगे वैसे वैसे हमारा जीवन और प्रकाशिद होने लगे हो जन्द की दूर होने लगे तो ततागत का धम किवल कहने की ये चर्चा की बात नहीं है चप्चा जणद जरूरी है यह बहुती हैं कि लोगों को कि मार कि सुनेंगे नुझाइगे नइश जिस अ मुझा होटा है सुनेंगे वैसमें है तो कि आ उस यह उस संदर वे च जरूरी है जोगों के बनाना है तो तद्दागत के सिछाओं को विपश्णा को इस दुनिया के देश के नहीं दुनिया की सिछाओं को अभिन अंग बनाना चाहिए अभिन अंग और बच्चा जब तीसरी किलास में हो तीसरी क्रास के बाद से चौदी क्रास में हो तो एक ए घंटे आदा आदा घंटे वो शुरूरत कर देनी चाहिए और जब बच्छा ग्रेजुट होके निकले तो पूरी तरह से विपर्शना में पारंगत होके निकले अपने आप तराम गंद गिर्स के अंदर से लिकल जाएंगे उसे कहीं कुछ आपको बताने समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अफसोस आज की जो राजनितिक हिस्तियां है यह जो राजनितिक करता धरता है उन्हीं चीज़न से कोई देना देना नहीं है मैं मांता हूं हम सबको इस चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए और जब भी मौका मिलेगा हम विपशना को सिख्षा का एक अभिन अंग बनाएंगे और इस देश को बाटी में भारत को प्रबुत्व भारत बनाएंगे और विश्व को खुछाल और तरकी पर चत्ता हुए विश्व बनाएंगे आप में अंद तक आप बैठे हैं सुनें मुझे सुना हैं और सात्यों को सुना भाई साथ आयार सिंगी ने मुझे समय दिया का बहुत बहुत हैं लेकिन कभी समय में पर फिर करेंगे आज कितना ही नवर उठाए जब है